सबसे खराब स्थिती दुश्मनों के बीच नहीं, तथा कथित प्रियजनों के बीच होती है प्यार का मतलब है कि आप एक दूसरे जीवन को पोशित करना चाहते हैं, कोई राय बनाए बिना ये पोशन का रिष्टा होना चाहिए न की राय थोपने का ये आपके प्रियजन नहीं है, ये आपके एक्स्ट्रा हाथ पैर है आप दो पैरों पर खड़े नहीं हो सकते, तो आपको चार की जरूरत है या आठ या बारा नजाने कितने ये एक्स्ट्रा हाथ पैर है और जब ये हाथ पैर ठीक तालमेल में नहीं होते तो वो उलट जाते हैं चार या पांच दिमाग घर में चार या पांच पावर सेंटर हैं और उनके अच्छे तालमेल में होने के लिए कुछ चीजें करने की जरूरत है इसे करने का एक तरीका है इसे बड़े पैमाने पर जुडाव के साथ करना भावना के स्तर पर नहीं भावनात्मक जुड़ाव बस निर्भरता लाता है भावना आनंद उठाने वाली चीज है ये जीवन का रस है भावनाओं से काम करने की कोशिश मत कीजिए आपको उनसे काम नहीं कराना चाहिए आप अपने विचारों से काम कर सकते हैं, आप अपने शरीर से काम कर सकते हैं, अपनी भावनाओं से काम करने की कोशिश न करें. जब भी आप अपनी भावनाओं से काम कराने की कोशिश करते हैं, आपकी परिस्थितियां खराब हो जाती हैं. है न? हाँ या न? शुरू में I love you काम करता है कुछ समय बाद आप भावनाओं से अपना काम कराने की कोशिश करते हैं आप उनसे काम कराने की जितनी ज्यादा कोशिश करते हैं आपका जीवन उतना ही खराब हो जाता है क्योंकि भावना काम करने के लिए नहीं है भावना बस आपके जीवन को मधुर बनाने के लिए है आपके विचार और आपके शरीर को काम करना चाहिए भावनाएं बस मौजूद है ये एक फूल की तरह है जिसे आप अपने बालों में लगाते हैं अब कोई नहीं लगाता ठीक है आप इन फूलों से काम नहीं कराते माइक्रोफोन काम करता है कुछ और काम करता है फूलों को काम करने की जरूरत नहीं है वे बस मौजूद है भावना ऐसी ही है वो बस मौजूद है सुख़द और शांदार अगर आप उससे काम कराना चाहते हैं अगर आप अपनी भावनाओं से अपने आसपास से थोड़ा जीवन निचोड़ने की कोशिश करते हैं तो उसे बदसूरत होना ही है तो अगर आपके पास एक काम करने वाला दिमाग नहीं है, अगर आप सोचने के काबिल नहीं है, तब काम कराने के लिए अपनी भावनाओं का इस्तमाल करते हैं। और ये कभी कभार काम भी कर सकती है, यही पूरी समस्या है, ये शुरू में काम करती है और फिर आप उसे और आगे ले जाने की कोशिश करते हैं, और फिर आपका जीवन इतना खराब हो जाता है, इतना ज्यादा खराब हो जाता है, उन लोगों के बीच जिन्हें एक दूसरे तो लोगों की अपनी राय होती है अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो आपकी कोई राय नहीं होनी चाहिए प्यार का मतलब यही है प्यार का मतलब है कि आप एक दूसरे जीवन को पोशित करना चाहते हैं कोई राय बनाए बिनाप हम प्रियजन हैं हमारी एक दूसरे के बारे में मजबूत राय है नहीं आप जीवन को बांधने की कोशिश कर रहे हैं एक राय एक तरीका है किसी व्यक्ति को एक जन्जीर में जकड़ने का प्यार का मतलब है किसी व्यक्ति को एक नई संभावना में विक्सित करना ये दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती, किसी भी तरह से ये साथ नहीं हो सकती, आप कभी कभार कुछ फैसले करते हैं, उसे बहतर ढंग से पोशित करने के लिए, आप घर में बच्चों को पाल रहे हैं, आपको कुछ फैसले करने पड़ते हैं जहां बच्चे अभी हैं, उ आप बस अपनी राय की एक खोल में उसे जकर देना चाहते हैं और आप निराश हो जाएंगे अगर वो आपकी राय पर न चले। नहीं, ये इस तरह काम नहीं करता। अगर आप लोगों के साथ मिलकर रहना चाहते हैं, तो ये पोशन का रिष्टा होना चाहिए। नकी राय का, ये इस तरह काम नहीं करेगा, बुन्यादी प्रक्रिया ही गलत है, तो ये कैसे काम करेगा। संयोग से, स्थिती के नएपन के कारण, क्योंकि ये हनीमून टाइम है, ये कुछ समय के लिए काम कर सकता है, लेकिन उसके बाद ये काम नहीं करेगा। तो अगर वाकई ये एक प्यार का रिष्टा है, तो कोई राय नहीं होनी चाहिए, केवल पोशन होना चाहिए।